हेलो हीरोज, मैं Vishal.drolia स्वागत करता हूं आप सभी का अपनी YouTube channel engineers life DROLIA पे। तो फाइनली Manipal की तरफ से एक थर्ड counseling की जो डेट है वो आ चुकी है। Bangalore Campus के हवाले से हमें एक चक्कर में Manipal ने डाल दिया था कि थर्ड राउंड ही हमारा पोस्टपोन्ड हो गया था, जिसके कारण काफ़ी बच्चे क्या थे, प्रॉब्लम में पड़ गए थे, काफ़ी परेशानी हुई। लेकिन जो फाइनली चीज़ें हैं अब सही हो चुकी हैं। और मैं सॉरी बोलना चाहूँगा, काफ़ी दिनों से वीडियो, वीडियो नहीं डालने के कारण, और लगातार बच्चों से बना हुआ था लेकिन वीडियो नहीं डाल पा रहा था। तो जैसा कि पीडीएफ आज मॉर्निंग में शेयर किया गया, उसमें हम देख सकते हैं कि थर्ड राउंड के लिए जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग है वह 20 से 24 अगस्त के बीच की दी गई है। मॉडिफाई कर सकते हैं हम लोग 20 से 24 अगस्त के बीच में ही। और थर्ड राउंड की जो सीट अलॉटमेंट है वह 26 अगस्त को हमें बता दी जाएगी। अगर हमें पेमेंट करना है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट तो 26 से 1 सितंबर के बीच में करना पड़ेगा, ठीक है। फ्रेश रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग क्या है फोर्थ राउंड के लिए हमारा क्या है कि आपको 3 से 6 सितंबर के बीच में ही करना है, और अगर मॉडिफाई करना है तो यही डेट है 3 टू 6 सितंबर। अगेन जो फोर्थ राउंड की अलॉटमेंट होगी 8 सितंबर को होगी और पेमेंट भी आपको 8 से 14 करना होगा। तो मोटा मोटा यही बात है। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो हमारे पास डाउट आ रही थी कि जो Bangalore Campus को इंट्रोड्यूस किया गया तो इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। तो देखो, इससे मेन कैंपस पे जो फ़र्क है वह बहुत कम पड़ेगा और जयपुर कैंपस पे जो थोड़ा बहुत फ़र्क है वो पड़ सकता है। इसके पीछे क्या सभी रीज़न हो सकते हैं, क्या प्रॉपर कारण हो सकते हैं, वो सभी को मैं एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में मुझे बस आपको यही अपडेट देना था। हालांकि मैक्सिमम बच्चों के पास मेल पहुंच गया होगा, उन्होंने पीडीएफ देख लिया होगा, लेकिन फिर भी एक राहत की ये बात है आपके लिए कि अभी जो प्रोसेस है सभी चीज़ आसानी से होने वाले हैं। और साथ-साथ जो उम्मीद हम लगा के बैठे हैं कि क्या Bangalore Campus के आने से मेन कैंपस के कट ऑफ पे फ़र्क पड़ेगा, तो ये जान लो कि कोई ज़्यादा फ़र्क इससे नहीं पड़ेगा। कैसे नहीं पड़ेगा, अलग-अलग सोच है, अलग-अलग थ्योरी है, उन सभी को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे, उस पर डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। साथ में मेरे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाओ। अगर इनकेस मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ, इंस्टाग्राम पे आपके जितने भी क्वेरीज होती हैं उसका मैं जवाब आपको देता हूँ, आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार हूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।